हेलो एब्रीवन अगेन अगेन वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल सिविल एठोम शेर एंड सब्सक्राइब फॉर इनोवेटिव सिविल इंजिनिरिंग तो दोस्तों घर पर रहिए और सेफ रहिए मेरे साथ सिविल इंजिनिरिंग पढ़ते रहिए आप मुझे टेलीग्राम चैनल भी जोइन कर सकते हैं और मेरा फेस्बुक पेज भी लाइक कर सकते हैं जो दोनों ही सिविल एठोम के नाम से हैं तो दोस्तों आज के लिए मैं आपकी टर्म से लेकर रहा हूँ वो है बलकिंग ओफ सेंड आज हम जानेंगे कि बलकिंग ओफ सेंड क्या होती है ये टर क्या होती है तो दोस्तों पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं बुक में इसकी डेफिनेशन क्या दी हुई होती है तो दोस्तों देखें बलकिंग ओफ सेंड की डेफिनेशन दी हुई होती है बुक में वो इस तरीके से है if a dry mass of sand is motioned slightly and then shoveled or dumped into a heap its volume will increase considerably relative to sand दोस्तों समें ये क्या कहना चाहरा है simple language में आपको बताता हूँ bulking of sand होती क्या है ये कहना चाहरा है कि अगर आपके पास कोई भी dry mass है sand का मतलब आपके पास कोई भी सूखी मिट्टी है अगर आप उसको थोड़ा सा गीला कर देते हैं बहुत ही कम amount में उसको moisture कर देते हैं और फिर उसको खोद देते हैं उसी जगे से जहां सर आपने गीला किया है ठीक है तो उसका एक धेर बना देते हैं heap मतलब धेर होता है और soul मतलब खोद ना होता है उसको अगर हम खोद कर थोड़ा डेर बना देते हैं तो दोस्तों इसमें क्या होता है, उसका जो volume होता है send का वो थोड़ा सा increase हो जाता है पहले के मुकाबले ठीके दोस्तों इसमें याद रखे weight increase नहीं होता है सिर्फ volume increase होता है, weight increase होता है ठीक दोस्तों यहां देखते हैं note point of bulking of sand पहले हैं यहां पर मैं आपको graph के with the help of graph मैं आपको बताना चाहता हूं कि bulking of sand किसमें ज्यादा होती है fine में यह medium sand में या फिर core sand में तो दोस्तों यहां पर देखें आपको यहां पर graph दीख रहोगा यह वाला first graph आपको यहां पर तो जो fine sand होती है उसमें एक दम से volume increase होने लगता है मतलब fine sand में सबसे ज्यादा bulking of sand होती है क्यों होती है क्यों कि उसके छोटे-छोटे particle होते हैं और वो जब उनमें पान यह आ जाता है तो यह एक दूसरे से दूर होना start हो जाते हैं फूल ने लग जाते हैं उसके बात करत किसमें होती है अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कितने परसेंटेज पर सबसे ज़्यादा क्या होता है दोस्तों फश्वा है इस वाली बात को कि five परसेंट पर सब्से ज़्यादा बलकिंग औफ सेंड होती है five पर्सेंट पर दोस्तों फिर से बता रहा हूं सबसे ज्यादा वॉल्यूम इंवर्ह जाता हूं कि bulking of sand जब नहीं होती कब नहीं होती जब वो saturated form में हमारी आ जाती है मतलब हम उनका water इतना बढ़ा देते हैं कि वह अपने saturation level पर पहुंच जाती है या फिर saturation level से थोड़ा कम होती है तो दोस्तों वहां पर bulking of sand नहीं होती बिल्कुल भी नहीं होती तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह आपको नोट पॉइंट जरूर याद रहेंगे और आपको bulking of sand जरूर याद रहेगी कि bulking of sand क्या होती है तो दोस्तों थैंक यू फॉर यूप वाचिंग एंड थैंक यू फॉर रेटेंस प्लीज जादा ज्यादा वीडियो को शेर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों थैंक यू फॉर वाचिंग इस्टे हों एंड स्टे सेफ तो प्लीज आपको कोई भी निगेटिव पोजिटिव फीडबैक है आप मुसे इस इमेल आडिए पर मेल कर सकते हैं और कमे